आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, Doubtnut में आपका स्वागत है। चलिए इस प्रश्न को हल करते हैं। प्रश्न में आपको एक गद्यांश दिया है जिसमें कह रहा है, सेवासदन के उपरांत 1920 में प्रेमचंद्र का उपन्यास वरदान प्रकाशित हुआ, किंतु यह उपन्यास न तो सेवासदन की भाव-भंगिमा को स्पर्श कर सका, न ही वह उष्णता थी और न ही वैचारिक स्पष्टता। ऐसा लगता ही नहीं कि सेवासदन लिखने के बाद प्रेमचंद ने इस उपन्यास का सृजन किया है जो वैचारिक प्रौढ़ता सेवासदन में है, उसका अल्पांश भी वरदान में नहीं है। उपन्यास की अधिकांश कथा में क्रमशः कृत्रिमता बढ़ती ही चली गई है और कल्पना की अतिशयता ने मूल कथानक को ही अस्त व्यस्त कर दिया। निःसन्देह वरदान प्रेमचंद की एक दुर्बल कृति है। वरदान के प्रकाशन के ठीक एक वर्ष बाद 1921 में प्रेमचंद का प्रेमाश्रम प्रकाश में आया। प्रेमाश्रम में प्राय उन सभी दोषों का अभाव है जिनके कारण वरदान एक अशक्त उपन्यास बनकर रह गया था। इस उपन्यास के माध्यम से जमींदार और कृषकों का संघर्ष पहली बार भारतीय समाज में सामने खुलकर के और, और उभर कर स्पष्ट रूप से आया। प्रेमचंद्र की कला भी सम्भवतः पहली बार प्रौढ़तर रूप में प्रकट हुई। श्री इलाचंद्र की कला भी सम्भवतः पहली बार श्री इलाचंद्र जोशी और श्री अवध उपाध्याय जैसे प्रेमचंद के प्रारंभिक आलोचकों ने उस उपन्यास की यद्यपि तीखी आलोचना की है, किंतु आलोचकों की आलोचना से कोई कृति इतनी महानता अपनी महानता नहीं खो देती। जो सामाजिक सच था प्रेमचंद्र ने उसकी अभिव्यक्ति दी है और सच की आलोचना करना ही करने पर भी सच सच ही रहता है। इस उपन्यास का कथा क्षेत्र प्रेमचंद्र के अब तक प्रकाशित उपन्यासों उपन्यासों में सर्वाधिक विस्तृत था। भिन्न भिन्न जीवन पक्षों का अत्यधिक सूक्ष्म चित्रण प्रेमचंद्र ने इस उपन्यास में प्रस्तुत किया है। इस रचना में उपन्यासकार ने शोषक और शोषित के, के जिस संघर्ष को चित्रित किया है वह अत्यंत संजीव और रोमांचक है। लेखक ने इसमें कहीं कहीं पर बड़े संयत दृष्टिकोण से ग्राम्य जीवन की विडंबनाओं का चित्रण किया हुआ है। भारतीय समाज की चिंताजनक स्थिति की पृष्ठभूमि में उपन्यास में लेखक ने विशेष रूप से ग्राम्य जीवन की समस्या पर ही विचार किया है। किसानों की दयनीय स्थिति का चित्रण और जमींदारों का वर्णन करते हुए लेखक ने ग्राम सुधार के उपायों का विचार किया है। यह कहना असंगत नहीं होगा कि इसमें लेखक को गांधीवादी आदर्शवाद का आश्रय लेना पड़ा है। सभी शोषकों का अंततः हृदय परिवर्तन कराया जाता है, किंतु यहाँ पर उल्लेखनीय है कि इस उपन्यास में प्रेमचंद्र की आदर्शवादिता अपेक्षाकृत व्यवहारिक और अविश्वस और वह वह विश्वसनीय मोड़ लेती है। लेखक की सहानुभूति कृषकों के साथ होते हुए भी व्यापक है, अतः वे अपराधी अन्याय को अत्यधिक निंदित, उपहासित और दंडित करके इसका सुधार एवं परिष्कार करते हैं। प्रेम आश्रम में उद्देश्य ही इसका सर्वस्व है। यदि कथावस्तु संगठन पर लेखक ने तनिक भी ध्यान रखा होता तो निसंदेह यह कृति गोदान से कम महत्वपूर्ण होती। यद्यपि आज भी कल्पित आलोचकों प्रेमाश्रम को गोदान से श्रेष्ठ मानते हैं। प्रश्न में कहता है, प्रेमचंद्र की किस उपन्यास का कथा क्षेत्र सर्वाधिक विस्तृत है? तो देखिए यहाँ पे गद्यांश में प्रेमचंद्र की तीन तीन कथाओं के बारे में बात की गई, तीन लेखनी के बारे में बात की गई है। पहली कौन सी? पहली बात की गई है आपका सेवासदन की बात की गई है।
है ना? सेवासदन की बात की गई है, जो कि एक उत्कृष्ट रचना है प्रेमचंद्र की। फिर बात की गई है गोदान की। गोदान भी सबसे प्रसिद्ध रचना है प्रेमचंद्र की। फिर बात की गई है वरदान की, जो कि वरदान की, जो कि 1920 में आई। यह रचना 1920 में आई, परंतु इस रचना में बहुत ही ज़्यादा दोष, बहुत ही अभाव थे। बहुत ही ज़्यादा दोष, बहुत ही अभाव थे। यह लगता ही नहीं था कि यह प्रेमचंद्र की रचना है। लेखक का कहना है कि यह इस, इसको पढ़कर ये प्रतीत ही नहीं हुआ कि यह प्रेमचंद्र की रचना है। इसके बाद इनकी एक रचना आई प्रेमाश्रम। इसके बाद इनकी एक रचना आई प्रेमाश्रम, जिसमें जिसमें शोषक और शोष शोषण करने वालों की, जिसमें शोषक तो प्रेमाश्रम में शोषक और शोषित की, की व्याख्या की गई है। शोषक शोषक और शोषित की बहुत ही अच्छी व्याख्या की गई है। ग्राम्य जीवन की व्याख्या की गई है, किस तरह से कृषक वहाँ पे परेशान होते हैं, किस तरह से शोषण किया जाता है, इसकी बहुत अच्छी व्याख्या की गई है। तो यह एक ऐसी है, यह एक ऐसी रचना है प्रेमचंद्र की जिसमें कथा क्षेत्र बहुत ही ज्यादा विस्तृत है। कथा क्षेत्र क्या है? बहुत ही ज्यादा विस्तृत है। तो आपसे प्रश्न में भी यही पूछ रहा है कि प्रेमा प्रेमचंद्र के किस उपन्यास का कथा क्षेत्र सर्वाधिक विस्तृत है, तो उत्तर हो जाएगा आपका यहाँ पे कौन सा, प्रेमाश्रम, जो कि विकल्प बी में दिया हुआ है। तो यहाँ पे विकल्प बी आपका उत्तर बन गया। आशा करते हैं उत्तर समझ आया होगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।